Hello dear students, welcome back to the Hindi class of sixth grade. Dear students, हमने लास्ट एवी में अपना वचन लेसन कंप्लीट किया था। आज हम करेंगे अपना नेक्स्ट लेसन जो कि है कारक। ये हमारा सेकंड टर्म का सेकंड लेसन है। कारक होता क्या है? आ, चलो पढ़ते हैं। भले पिंजरे में बंद पक्षी हो या फिर रस्सी से बंधा पशु, सभी स्वतंत्रता के बंधनों को तोड़ फेंकना चाहते हैं। फिर मनुष्य तो पशुओं की अपेक्षा अधिक ज्ञानवान तथा संवेदनशील होता है, उसे गुलामी की जिंदगी कभी सहन नहीं होती। सभी देशों के इतिहास में स्वतंत्रता के लिए अपने प्राणों की बलि देने वाले शूरवीरों के उदाहरण देखे जा सकते हैं। तो इसमें जो पिंक कलर का दिया हुआ है बच्चे, में, से, की, के, ये सभी क्या हैं? कारक। इनके बिना हम सेंटेंस को कंप्लीट नहीं कर सकते या फिर हम उसको समझ भी नहीं सकते प्रॉपर। इनसे हमें पता चलता है कि कौन क्या बोलना चाह रहा है। इनके बिना हम समझ भी नहीं पाएंगे। जैसे भले पिंजरे बंद पक्षी हो या फिर रस्सी बंधा पशु, सभी देशों इतिहास स्वतंत्रता अपने प्राणों बलि देने वाले शूरवीर उदाहरण। ये अगर हम ऐसे पढ़ेंगे तो इसका कोई प्रॉपर मीनिंग नहीं बन रहा ना। तो ऊपर दिए गए अनुच्छेद में से में में से के का की आदि विशेष चिन्हों का प्रयोग हुआ है, जिनके कारण वाक्यों का स्वरूप भिन्न भिन्न है। ये चिन्ह ये चिन्ह संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अक्रिया आदि शब्दों में संबंध स्थापित करने का काम करते हैं। इनसे क्या है, मतलब आपस में संबंध स्थापित हो रहे हैं। ये सभी क्या है, कारक चिन्ह। संज्ञा या सर्वनाम के जिस, ये यहाँ पर अब डेफिनेशन है इसकी, परिभाषा बोलते हैं इसको। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ उसका संबंध जाना जाए वह कारक कहलाता है। तो ये इसकी डेफिनेशन है कि जिससे दूसरे के साथ संबंध जाना जाए दो वाक्यों का, और उसको क्या बोलते हैं, कारक। कारक चिन्ह परसर्ग या विभक्तियां कहलाते हैं। मीन्स इनका जो साइन है उसको क्या बोलते हैं, विभक्ति, कि कैसे उसको डिनोट किया जाता है। कारक के आठ भेद होते हैं। कौन कौन से? कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। कर्ता कौन होते हैं? ने। जहां पर आपको सेंटेंस दिया जाएगा तो उसमें बताना है ने अगर आएगा तो क्या है वो, मतलब किसने किया है काम, वो है कर्ता। चलो हम आगे पढ़ लेते हैं इसको।
फर्स्ट है कर्ता कारक। संज्ञा या सर्वनाम के उस रूप को कर्ता कहते हैं जिससे क्रिया के करने वाले का बोध हो। मीन्स कोई काम कैसे कर रहा है, मतलब कौन काम कर रहा है, उसको बोलते हैं कर्ता। जैसे रचना ने निबंध लिखा, रचना निबंध लिखती है, तो इसमें क्या है, रचना ने निबंध लिखा। किसने लिखा था? रचना ने। तो यहाँ पर रचना क्या है? कर्ता, जिसने काम को किया है। रचना निबंध लिखती है, तो इसमें भी कुछ रचना लिख रही है निबंध, तो ये क्या हो गया? कर्ता। ने कब लगता है? जब पास्ट में हो, मीन्स हमारा जो काम है वो हो चुका हो, उसमें ने लगेगा। अदरवाइज प्रेजेंट चल रहा है जो, या फिर जो फ्यूचर है, उसमें ने नहीं लगता, डायरेक्ट ऐसे ही सेंटेंस होते हैं, जिससे मीन्स आप पता लगा सकते हो कि ये काम कोई कर रहा है या फिर ये कर दिया है उसने काम। यद्यपि कर्ता कारक की पहचान ने विभक्ति का प्रयोग है, तो यहाँ पर किससे डिनोट किया गया है? ने से। तथापि कभी कभी कर्ता कारक के साथ ने प्रसंग का प्रयोग नहीं होता। ऐसे में जो शब्द कौन और किसने प्रश्नों का उत्तर देता है वह कर्ता कहलाता है। अब जैसे हमने बताया कि जिससे पता चल रहा है कि ये काम किसने किया है। ने विभक्ति का प्रयोग सकर्मक क्रियाओं के साथ भूतकाल में ही किया जाता है, अभी मैंने बताया आपको। नेक्स्ट है कर्म कारक। वाक्य में क्रिया का फल जिस पर पड़ता है उसे कर्म कहते हैं। मतलब कौन काम को कर रहा है वो तो करता हुआ, और क्या काम हो रहा है वो क्या हुआ? कर्म। रश्मि गीत गाती है, कमला ने सुमन को पढ़ाया। तो इन वाक्य में क्रिया का फल गीत तथा सुमन पर पड़ रहा है कि गीत गाया जा रहा है और इधर सुमन को पढ़ाया जा रहा है, तो ये क्या हो गए? कर्म कारक। कर्म कारक की विभक्ति क्या है? को। करण कारक। नेक्स्ट क्या है? कर्ता जिस साधन अथवा माध्यम से क्रिया करता है उसे करण कारक कहते हैं। मतलब करण कारक है जिसके द्वारा काम किया जा रहा है, जिसके माध्यम से काम किया जा रहा है। जैसे दादी चाकू से फल काटती है, फल काट रहे हैं बट किसके द्वारा? चाकू द्वारा। राम ने पुस्तक मोहन के द्वारा भिजवाई। यहाँ पर क्या हो रहा है? पुस्तक को भिजवाया जा रहा है मोहन के द्वारा। तो इन वाक्य में दादी तथा राम तो करता हो गए जिसने काम किया है। ये चा, ये चाकू तथा मोहन के माध्यम से कार्य करते हैं। चाकू और मोहन के माध्यम से काम हो रहा है, मीन्स चाकू से फल काट रहे हैं और मोहन के द्वारा पुस्तक को भिजाया जा भिजवाया जा रहा है। तो ये दोनों क्या हुए? करण कारक। इसकी विभक्ति से और के द्वारा है। नेक्स्ट है संप्रदान कारक। नेक्स्ट है संप्रदान कारक। कर्ता जिसके लिए कार्य करता है अथवा जिसे कुछ देता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे माँ रमा के लिए घड़ी लाई, अब रमा के लिए लेकर आई है ना, तो रमा क्या हो गया? संप्रदान। भूखे व्यक्तियों को खाना दो, यहाँ पे व्यक्ति हो गया, जो व्यक्ति क्या है? संप्रदान।
तो इसकी विभक्ति क्या है? के लिए और को। अपादान कारक। संज्ञा के उस रूप को अपादान कारक कहते हैं जिससे अलग होने अथवा तुलना करने के भाव का बोध हो। इसमें क्या हो रहा है? दो को सेपरेट कर रहे हैं और उसके साथ या फिर उसको तुलना कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं। जब कंपैरिजन हो रहा है या फिर दो को आपस में अलग कर रहे हैं तो क्या हो गया? अपादान कारक। जैसे फूल टहनी से गिरा, अब फूल लगा हुआ था टहनी से, वो अलग कर दिया तो अपादान कारक हो गया टहनी। सुशीला रजनी से मोटी है, अब यहाँ पे कंपैरिजन चल रहा है सुशीला और रजनी का, तो यहाँ पर वो वाला से हो जाएगा। अब ये ऐसे क्यों बोला है, ये नेक्स्ट में भी से आएगा, तब हमें इसका कंपेयर मीन्स इसका डिफरेंस पता चलेगा। अभी आप ये देखो कि जब अलग कर रहे हैं और जब कंपैरिजन कर रहे हैं उसमें से लग रहा है जो, तो वो हो गया अपादान कारक। नेक्स्ट है संबंध कारक। संज्ञा के जिस रूप से एक वस्तु का दूसरी वस्तु से संबंध ज्ञात हो, यहाँ पर क्या हो रहा है, मीन्स दोनों का रिलेशन बता रहे हैं, संबंध जोड़ रहे हैं, बता रहे हैं, उसमें क्या है संबंध। जैसे यह रमेश का पुत्र है, अब रमेश और उसके पुत्र के साथ कर रहे हैं संबंध, तो संबंध कारक। यह कार मेरी है, अब यहाँ पर का तो नहीं लगाया, बट यहाँ पर पता चल रहा है सेंटेंस से कि ये संबंध है कार का और अपना, कि यह मेरी कार है। तो इन वाक्य में रमेश का तथा मेरी संबंध कारक है। इसकी विभक्ति क्या है? का, के, की, रा, रे, री। जैसे मेरी, तेरी, तुम्हारी, हमारी, हमारे, ये चीज, ये क्या हो जाएगा? संबंध। नेक्स्ट है अधिकरण कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। जैसे पिताजी घर में हैं, वह छत पर खेल रहा है, मतलब उस जो क्रिया हो रही है किस पर हो रही है वो, यहाँ पर हमें पिताजी घर में है मीन्स ये घर है, जो घर बताया है कि ये काम घर में हो रहा है, और यहाँ पर क्या बताया है, वह छत पर खेल रहा है, मीन्स जो काम हो रहा है वो कहाँ पर हो रहा है, छत पर। तो इसमें घर और छत क्या है, अधिकरण कारक। इसकी विभक्ति में और पर है। नेक्स्ट है संबोधन कारक। संज्ञा के जिस रूप से पुकारने, सुनाने, सावधान करने, संबोधन आदि का बोध हो उसे संबोधन कारक कहते हैं। तो इसमें क्या है कि जिससे पता चले कि वो कोई पुकार रहा है, सुना रहा है कुछ, या फिर हमें सावधान कर रहा है। जैसे हे अर्जुन, आत्मा अमर अजर है, यहाँ पर क्या ये सुना रहा है हमें, पुकार बता रहा है, मीन्स इसमें अरे बालको इधर तो आओ। अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, हमें पुकार पुकारा जा रहा है बालकों को, तो इनसे पता चल रहा है कि कोई पुकार रहा है या सुना रहा है, तो ये क्या हो जाएंगे, कौन से कारक हैं वो, संबोधन कारक। किसी को संबोधन किया जा रहा है, बताया जा रहा है।
इन वाक्यों में से स्पष्ट है कि हे, अरे आदि इसके विभक्ति चिन्ह है, जिनका प्रयोग संज्ञा शब्दों से पूर्व होता है। संज्ञा शब्दों के बाद ये एक्सक्लेमेटरी चिन्ह होता है, जैसे ये लगाया हुआ ऐसे। इसकी विभक्ति हे, अरे, ओ, अजी आदि हैं। थोड़ी सी ज्ञान की बात पढ़ लेते हैं। ने का प्रयोग, ने विभक्ति का प्रयोग वर्तमान काल में नहीं होता, जबकि भूतकाल में होता है। मैंने आपको उसमें बताया था कि अगर रचना, रचना वाला एग्जाम्पल दिया था कि रचना ने निबंध लिखा, मीन्स ये भूतकाल में चला गया, तो इसलिए यहाँ पर ने लगाया है। अब रचना निबंध लिख रही है, ऐसे ही देखो यहाँ पर रमा पुस्तक पढ़ती है, ठीक है, यहाँ पर हम वर्तमान काल चल रहा है तो ने का प्रयोग नहीं किया। अब इसमें क्या है, रमा ने पुस्तक पढ़ी, मीन्स वो उसने भूतकाल में चला गया, इसलिए यहाँ पर ने लगाया। को का प्रयोग, को विभक्ति का प्रयोग प्राणीवाचक कर्म के साथ होता है, अप्राणीवाचक कर्म के साथ नहीं। जैसे राजू खाना खाता है, राजू ने निशा को पढ़ाया। अब यहाँ पर क्या है, जो खाना है अप्राणीवाचक है और निशा क्या है, प्राणीवाचक, तो यहाँ पर हमने ने का प्रयोग लगाया कि राजू खाना खाता है। अब खाना को खाया जा रहा है बट ये अप्राणीवाचक है। अब यहाँ पर निशा को पढ़ाया जा रहा है, निशा प्राणी है तो इसलिए यहाँ पर निशा को पढ़ाया। अब यहाँ तो ऐसे तो नहीं बोलेंगे राजू को खाना खिला, राजू खाना को खाता है, इसलिए अप्राणी और प्राणीवाचक का यहाँ पर एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट है, जिन वाक्यों में चाहिए तथा जाना है क्रियाओं का प्रयोग होता है वहां भी को विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे श्याम को आगरा जाना है, सीमा को पुस्तकें चाहिए। अब यहाँ पे चाहिए और जाना है तो इसके साथ क्या लग रहा है, को। अगर यहाँ पे हम को नहीं लगाएंगे तो कैसे बनेगा, श्याम आगरा जाना है, या फिर सीमा पुस्तकें चाहिए। अजीब लग रहा है ना थोड़ा सा, तो यहाँ पर क्या है, को लगा के इसको चाहिए में और जाना में इसको प्रयोग करेंगे। निश्चित समय सूचक संज्ञाओं के साथ भी को विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे रमेश तुम शाम को आना, मैं सोमवार को गांव जा रहा हूँ। अब यहाँ पे निश्चित समय है, कोई दिन है, प्रॉपर टाइम है, अगर प्रॉपर टाइम होगा तो तब भी हम को का यूज करेंगे। जैसे रमेश तुम शाम को आना, मीन्स शाम प्रॉपर बता दिया इसने टाइम। यहाँ पर मैं सोमवार को गांव जा रहा हूँ, मीन्स यहाँ पे इन्होंने दिन बताया है, तो प्रॉपर अगर हमें सब ये पता होगा दिन और तारीख जो भी है तो उसमें हम को का प्रयोग करेंगे।
अब हमने स्टूडेंट्स हम ये ये कंप्लीट हो गया है। अब हमने पढ़ा क्या क्या है, अब देख लेते हैं। यहाँ पर डेफिनेशन दी हुई है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के किसी दूसरे के साथ संबंध जाना जाए उसे क्या है, कारक बोलते हैं। अब कारक चिन्ह, कारक चिन्ह जो होते हैं, मीन्स ये जो ये चिन्ह है, इनको क्या बोलते हैं, परसर्ग या विभक्तियाँ, जिससे मतलब डिनोट करते हैं उसको कारक को, तो वो क्या होते हैं, परसर्ग या विभक्तियाँ। कारक के आठ भेद के हमने जाना है कौन कौन से होते हैं, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। सो स्टूडेंट्स, ये था आपका कारक लेसन। अब आप इसके बैक एक्सरसाइज करना, otherwise I will send you through by assignments. So thank you and have a nice day.